Lockdown लग गया था करनाल के दो सेक्टरों में, लेकिन जिन घरों में शादी है उनकी टेंशन बढ़ गई थी, उनके हमारे पास फोन आए। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि करनाल के उपायुक्त निशांत कुमार यादव से हमने इस बारे में जब बातचीत की है तो आप देख सकते हैं कि शादी वाला घर है, कल इनके बेटे की शादी है, बहुत बहुत पहले इनको शुभकामनाएं हम देते हैं। और इन्होंने जिस तरह से परमिशन ले रखी है उसी परमिशन को जो है वैलिड किया गया है, ताकि Lockdown वाले जो नाका है, पुलिस का नाका है, उस पर परमिशन दिखाकर ये कल सुबह अपनी मैरिज करने, शहर में ही मैरिज है, किसी बैंकेट में मैरिज है, चालीस से तीस लोगों की जो है ये सिर्फ शादी है, परिवार के लोग सिर्फ जाएंगे, शादी कर कर आएंगे। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि इस तरह की और भी अगर Lockdown के इलाके में अगर कोई मैरिज फंक्शन है, किसी की रिंग सेरेमनी है, घर में अगर कोई शादी का फंक्शन है, तो वो जा सकते हैं। उन्होंने जो शादी वाली परमिशन ली हुई है उस पर जो है वो जा सकते हैं, क्योंकि काफी लोगों के ऐसे फोन आ रहे थे जिनकी बड़ी पर, बड़ी परेशानी है, तो उनकी बड़ी परेशानी और टेंशन देखकर ही जब यहाँ पर हम पहुंचे हैं तो उनके बेटे हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम जानना चाहेंगे। टेंशन होगी होगी, घर में शादी है, हमने भी देखा कि जब आपने फोन किया कि किस तरह से शादी वाला घर है और Lockdown लग चुका है आपके सेक्टर सात में, तो किस तरह से जो है इस पर क्या कहना चाहेंगे, परेशानी में आगे होंगे आप?
जी सर, एक्चुअली हमने तो डेट फिक्स कर दी थी, अ, पंडित जी ने डेट यही रखी थी, तो जैसे तैसे thanks to you आप इतने अवेयर थे, आप ही की न्यूज़ से हमें पता लगा कि आज रात से ही Lockdown लग जाएगा हमारे सेक्टर सेवन और सेक्टर एट में। But thank you so much, आप यहाँ आए, आपने उस चीज़ को क्लियर किया और डीसी जी ने भी परमिशन दे दी है कि विद प्रॉपर गाइडलाइंस लाइक जितनी कैपेसिटी है उसके अकॉर्डिंगली, और परमिशन जो हमने पहले ली हुई है, सिर्फ़ और सिर्फ जो घर वाले हैं जिनके घर में शादी है, सिर्फ उन घर वालों को अलाउड है, कम से कम वो जाकर शादी जाकर करके आ सकते हैं, सिर्फ जो कि जिनके घर में एक्चुअली शादी है।
तो आपके भाई की शादी थी?
हाँ जी।
तो काफ़ी समय से तैयारियां जरूर कर रहे होंगे, पहले काफ़ी रिश्तेदारों को बुलाया होगा, लेकिन जब पता चला कि धीरे धीरे जो संख्या है शादी में बुलाने वाले लोगों की वो कम हो गई है, तो कहीं ना कहीं रिश्तेदार भी नाराज़ होते हैं, लेकिन हर चीज़ समझते हैं क्योंकि इस समय हमें ज़रूरत है देश का, प्रशासन का साथ देने की।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी।
लेकिन ये जो शादियाँ हैं ये चीज़ें रोकी नहीं जा सकती है, चल रहा है, लेकिन हम अगर प्रॉपर एहतियात बरतते हैं तो कहीं ना कहीं उस चीज़ से और ज़्यादा सावधानी और जागरूकता कहीं ना कहीं इसे ही कहते हैं।
हाँ जी।
तो इस पर क्या कहना चाहेंगे?
हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी। अ, मैं ये सीरियसली कहता हूँ, जब पिछले साल भी Lockdown लगा था तो I was very well aware, I was bringing social awareness in people कि stay home, stay safe, but these things are very serious, so आप सब भी अपना ख्याल रखें, अपने घर पे रहें और सेफ रहें।
तो बिल्कुल आपने देखा कि किस तरह से जब इनके पारिवारिक किसी पड़ोस का किसी का सदस्य का फोन आया कि हमारी कल मैरिज है, उनकी टेंशन बढ़ गई थी, उनकी परेशानी बढ़ गई थी, क्योंकि Lockdown लग गया था उनके इलाके में, सेक्टर सात और सेक्टर आठ पार्ट टू में Lockdown लग गया था, जिसको लेकर जब हम इनके घर पहुंचे ताकि इनकी परेशानी टेंशन कुछ कम की जा सके, क्योंकि पहले ही काफ़ी परेशानी में है, कल शादी है। तो इस बारे में खुद हमने करनाल के डिप्टी कमिश्नर निशांत कुमार यादव जी से एक रिक्वेस्ट की और उनसे बातचीत की कि इनके घर में खुद शादी है, इन्होंने परमिशन ऑलरेडी ले रखी है, तो उसलिए डीसी साहब ने कहा कि जब इनके खुद के बेटे की शादी है तो ये अलाउड है, ये जा सकते हैं। और जो नाका लग जाएगा आज रात को सेक्टर सात और सेक्टर आठ पार्ट टू में, उस नाके पर अपनी परमिशन दिखाकर जो दो से तीन गाड़ियां हैं इनकी ये जा सकते हैं। लेकिन दूसरे लोगों के लिए खासतौर पर अगर आप सोचें कि आपको शादी में निमंत्रण आया हुआ है किसी का, तो उनको किसी को अलाउड नहीं किया जाएगा। सिर्फ इमरजेंसी केस में जो है आपको बाहर जाने की इजाजत होगी, या जो इसेंशियल्स का काम करते हैं, जैसे कोई हॉस्पिटल्स में कर्मचारी हैं, हॉस्पिटल्स में डॉक्टर्स हैं, सरकारी बैंक में एम्प्लॉइज हैं, तो इनको जो है शायद परमिशन दी दी जाएगी जो वर्क फ्रॉम होम नहीं कर सकते हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात कि आप लोगों से सिर्फ अपील है कि Karnal Breaking News आपके लिए, Karnal Breaking News की टीम चौबीसों घंटे आपके लिए खड़ी है। आपको पैनिक नहीं होना है, चाहे सेक्टर सात के लोग हो, सेक्टर आठ पार्ट टू के लोग हो, आपके लिए लगातार जो है पिछले पांच घंटे से लगातार हमारी कवरेज जारी है। आप आराम से रहिए, एक हफ्ता अपने परिवार को समय दीजिए, आप तंदुरुस्त रहिए, हेल्थी खाना खाइए, घर का खाना खाइए, क्योंकि बाहर का जोमेटो का, स्विगी का अगर आप बाहर रेस्टोरेंट से मंगाना चाहेंगे तो वो अलाउड नहीं किया जाएगा। सिर्फ इसेंशियल चीज़ें ही जो है, दूध है, पनीर है, राशन है, सब्जी है, फल फ्रूट है, सिर्फ उन्हीं चीज़ों को जो है आप अपने घरों पे मंगा पाएंगे। और वो लिस्ट भी जो है अभी लोकल एमसी और प्रशासन बैठकर जो है तय कर देगा, वो नंबर्स तय कर दिए जाएंगे ताकि आप उन नंबर्स पर फोन कर कर अपने घर पर राशन पानी सामग्री मंगा सकते हैं। लेकिन मैं बार बार कह रहा हूं कि अगर कोई ठोस इमरजेंसी है, बड़ी इमरजेंसी, तभी आप हमें फ़ोन करें, क्योंकि हम भी लाइव में रहते हैं, हम भी फील्ड में रहते हैं। बार बार काफ़ी लोगों के फ़ोन आ रहे हैं, हर एक फ़ोन हम भी नहीं उठा सकते हैं। अगर कोई आपको इमरजेंसी है तो आप हमें टेक्स्ट मैसेज भी छोड़ सकते हैं। हमारा mobile number nine eight one two zero zero one three five three है। और व्हाट्सएप वीडियो, अगर आप कोई बहुत बड़ी परेशानी में आप, आप अधिकारियों तक, प्रशासन तक अपना मैसेज भेजना चाहते हैं तो आप वीडियो मैसेज बनाकर, सेल्फी वीडियो मैसेज बनाकर हमारे व्हाट्सएप नंबर नब्बे पचास पचास तेरह तिरपन nine zero five zero five zero one three five three इस पर भी भेज सकते हैं। लेकिन मैं आपको बार बार बता रहा हूं कि सिर्फ कोई ज़रूरी काम होता है तभी आप फ़ोन कीजिएगा, क्योंकि हर एक फ़ोन हम भी नहीं उठा सकते, हम भी फील्ड में कवरेज पर रहते हैं। हमारी आप सभी से हाथ जोड़कर अपील है। आप देख रहे थे कि जिस तरह से शादी वाले घर पर हम मौजूद थे, ऐसे दो चार घर और हो सकते हैं Lockdown वाले इलाके में जहां पर इस तरह की टेंशन उनकी बढ़ गई थी। लेकिन आप देख सकते हैं कि डीसी साहब ने आश्वस्त कर दिया है ताकि इनको सुबह परेशानी ना हो, क्योंकि पुलिस नाके पर जाएंगे परेशान होंगे, इसलिए डीसी साहब ने क्लियर कर दिया है कि वह सभी पुलिस अथॉरिटीज़ को बता देंगे कि जिनके घर में खुद की शादी है, बेटे की या बेटी की शादी है, वो अपनी वो वाली परमिशन देकर वो आराम से शादी फंक्शन करने जा सकते हैं। तो एक बार फिर से इन पूरे परिवार को हम बहुत बहुत बधाई देते हैं। आपके बेटे की शादी है, बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप जाइए, अपना फंक्शन करके आइए, तमाम तरह के एहतियात बरतिए, टेंशन में ना आइए। लगातार अगर आपको इसी तरह की कोई खास इमरजेंसी आती है, जिस तरह से इस परिवार ने हमें याद किया और हम यहाँ पहुंचे, डीसी साहब से हमने एक रिक्वेस्ट की और उन्होंने इस रिक्वेस्ट को समझा कि इनके परिवार में जब खुद की शादी है तो ये जा सकते हैं। Lockdown वाले इलाके के रहने वाले लोग हैं, सेक्टर सात में जहां Lockdown लगा है। हमारी आप सभी से हाथ जोड़कर अपील कि शांति से रहिए, एंजॉय कीजिए परिवार के साथ, परेशानी सबके लिए है। पहले भी आप एक साल पहले हम महीना दो दो महीना घर पे रहे हैं, लेकिन अभी एक हफ्ता का समय है, इसको निकालना जरूरी है, क्योंकि सेक्टर सात में इस तरह के जो केसेस हैं, कोरोना पॉजिटिव केसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहे थे, सेक्टर आठ पार्ट टू में बढ़ रहे थे। हमारी आप सभी से हाथ जोड़कर अपील कि जितने भी लोग इस वीडियो को देखें, इस वीडियो को जरूर शेयर करें। Kamal Midha, Karnal breaking news, Karnal.